सभी राज्यों की आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज सुबह सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, वीडियो को पूरा देख करके जाना। सबसे पहले मानदेय के विषय में चर्चा करते हैं और आप सबको कुछ जानकारी देना चाहेंगे कि हाल ही में बहनों के खातों में कुछ पैसे पहुंचे हैं। ये पैसे कौन से मद के हो सकते हैं, चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि यहाँ पर जो भाई बहन आंगनबाड़ी भर्ती के लिए इंतजार में हैं वो तो इस वीडियो को पूरा देख करके ही जाएं। रही बात जहां पर पदों को लेकर के कुछ हेर फेर बदलाव किए गए हैं, उनके लिए तो और बड़ी जानकारी है कि पूरा वीडियो को देखें। आपत्तियां भी आनी यानी मांगनी विभाग ने शुरू कर दी हैं। अभी इस वीडियो में बहुत सी जानकारी भर भर के दी गई है, तो प्लीज इस वीडियो को हर हाल में पूरा देखना, स्किप कोई भी भाई बहन ना करना। बात करें यहां पर सबसे पहले उत्तर प्रदेश के जौनपुर जिले की। जौनपुर जनपद से रीता बहन आती हैं। रीता बहन ने ऑल इंडिया को जानकारी भेजी है, एक मैसेज भेजा और नीचे लिखा है, सुधांशु भैया जी मेरे अकाउंट में पच्चीस सौ रुपए आए हैं। ये आप देख सकते हैं पच्चीस सौ रुपए, जो कि 16 मार्च तारीख देख सकते हैं, कल ही इनके खाते में ये पहुंचे हैं। ये पैसा नीफ्ट के थ्रू बहन आया है, तो कहीं ना कहीं उम्मीद यही है कि आपका बीएलओ वगैरह का किसी मद का पैसा हो सकता है। ये मानदेय या पीएलआई का तो बिल्कुल भी नहीं है। तो आप में से भी किसी भी भाई बहन को जो लगता हो इन पच्चीस सौ रुपए से रिलेटेड, तो आप भी बहन को जानकारी के लिए कमेंट बॉक्स में ऑल इंडिया पर कमेंट कर सकते हैं और बता सकते हैं। पच्चीस सौ रुपया इनके वहां पर आया है। बहन है जौनपुर जनपद से रीता, और 16 मार्च को कल ही ये पैसा पहुंचा है। आप में से भी बहनों के क्या सब जगह जो बीएलओ वर्कर बहनें हैं, क्या बीएलओ वाले पैसे सब पहुंच गए? कमेंट बॉक्स में बता देना। आशा देवी बहन है, मिर्जापुर से आती हैं। बात करें अगर हम मिर्जापुर की, यहां पर पैसा अपने जो है विभाग का आया है, जरा देखिए और सुनिए। इसमें लिखा गया है, जैसा कि आप देख रहे हैं यहां पर आईसीडीएस सामान्य योजना के तहत पैसा इक्कीस सौ रुपया आया है इनके अकाउंट में पंद्रह मार्च को, यानी परसों ये पैसा इन बहन के खाते में आया है, जैसा कि आप देख रहे हैं। और अमाउंट कितना है, इक्कीस सौ रुपए। अब ये इक्कीस सौ रुपए किस मद के आने थे, अगर किसी भी भाई बहन को पता हो तो बता देना। ये पैसा आप देख रहे हैं यहां पर, ये क्रेडिट ही हुआ है, ये भी आप देख रहे हैं। और लिखा गया है आई ए और आईसीडीएस सामान्य योजना, ये लिख करके आया है। बहन ने लिखा है, सुधांशु भैया नमस्कार, हमारे खाते में पंद्रह तारीख को इक्कीस सौ रुपए आए हैं, यह कैसा पैसा है बताइए। आंगनबाड़ी कार्यकर्ती आशा देवी, परियोजना हलिया, जिला मिर्जापुर से हूं। तो उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर से हमारी ये बहन जिनके खाते में इक्कीस सौ रुपया जो कि आईसीडीएस सामान्य योजना के तहत भेजे गए हैं। अब आप सोचिए इक्कीस सौ मद में तो मैंने कभी देखा ही नहीं कि पैसे आने हैं। हो सकता है इनके सेंटर का प्लस कोई चार्ज के सेंटर का इकट्ठा आया हो या जो भी हो, या आप में से कि कोई जागरूक भाई बहनों को अगर जानकारी हो बताना चाहें, उनके ही ब्लॉक से अगर परियोजना से या उनके जनपद से अगर आए हैं, आप लोगों के भी इसी तरीके से इक्कीस सौ मद में अगर जानकारी है विभाग के थ्रू आपको, तो कमेंट में या ऑल इंडिया के व्हाट्सएप पर भी बता सकते हैं। सरला बहन है और ये आती हैं उत्तर प्रदेश के हरदोई जिले से। हरदोई जनपद में भी पैसे पहुंचे हैं। जैसे सरला बहन की बात करें तो इनके खाते में तीन हजार रुपये पहुंचे हैं और ये पैसे इनके खाते में जो आए हैं वो पंद्रह मार्च को परसों ही आए हैं। अब यहां पर भी आप देख सकते हैं ये सब मैसेज इनके वहां पर भी पहुंच गए हैं। बाकी इनके भी पैसे आए हैं, इनको लेकर के भी काफी लोगों के अलग-अलग कमेंट भी कल दिखे थे। ऐसे ही एक और बहन है जिनका जो है नाम यहाँ पर उन्होंने अपना नहीं भेजा है, नाम इन्होंने भेजा नहीं है। अब देखते हैं पैसे कितने, तो तीन हजार रुपये इनके भी आए हैं। और बात करें अगर ये मिनी आंगनबाड़ी केंद्र है, यानी मिनी आंगनबाड़ी केंद्र इनका है या मिनी कार्यकर्ता है ये, और इनका ब्लॉक सुरसा पड़ता है और जिला इनका भी हरदोई है। तो हरदोई जनपद से एक और ये बहन है जिनके अकाउंट में भी तीन हजार रुपये आए हैं और इनका भी पंद्रह मार्च को आया है। तो हरदोई जनपद में अधिकतर बहनों के पंद्रह मार्च को तीन तीन हजार के मद में पैसे आए हैं। ये बहन थी जो कि कछोना हरदोई से, जिनका नाम था सरला, इनके भी पहुंचे। और एक और ये कोई मिनी बहन थी जिन्होंने नाम नहीं लिखा है और इनका भी तीन हजार रुपया जो है पहुंचा। नीचे इन्होंने दरअसल नाम भेजा है, जब ऑल इंडिया ने इनको मैसेज किया है कृपया अपना परिचय दीजिए, आपका नाम क्या है और आपके जिले का नाम क्या है, तब इन्होंने यहां पर लिख करके भेजा है अमिता देवी, केंद्र रेंदुआपुरवा, ब्लॉक सुरसा, जिला हरदोई। यानी एक जो मिनी बहन है अमिता देवी, इनका भी तीन हजार आया। सरला बहन हरदोई से, उनका भी तीन हजार आया। अब देखिए आगे चलते हैं, सिंपल मानदेय की बात कर लेते हैं, मानदेय प्लस पीएलआई की, जिसको लेकर हमारे बहुत से भाई बहन राह देख रहे हैं और उनके घर में काफी दिक्कतें हैं। पैसे अगर विभाग भेज दे, खातों में लगा दे, तो बहनें अपना काम निपटा पाएं और आने वाला त्योहार भी खुशी से मना पाएं। काफी भाई बहनों को चिंताएं हो रही हैं। मिथिलेश बहन है, उत्तर प्रदेश के संभल जनपद से आती हैं, जिन्होंने मानदेय को लेकर के मैसेज किया है कि भैया जी नमस्ते, होली का त्योहार सिर पर है और मानदेय का कहीं अता पता नहीं है, जबकि हमारी कुछ बहनों का घर इसी से चलता है, कुछ जानकारी दें। मिथिलेश कुमारी, कैथल, रामनगर, संभल जनपद, उत्तर प्रदेश से आती हैं। तो विभाग के कानों तक अगर आवाज जा रही है तो संज्ञान लिया जाए और बहनों के खातों में शीघ्र शीघ्र पैसे लगाए जाएं। आज तो संडे है, आज तो लगने से रहा, लेकिन कल संभवतः सोमवार को विभाग ध्यान दे और पैसा लगाए अगर आवाज़ वहां तक जा रही है, क्योंकि त्यौहार के पहले पैसा अगर आ जाएगा तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। और वैसे भी गवर्नमेंट को ये बोनस नहीं दे रही, और ये तो समझने की बातें हैं उन जिम्मेदारों के लिए जिनके ऊपर जिम्मेदारी है मानदेय भेजने की, लगाने की, बजट नहीं है तो बजट मंगाने की। क्योंकि आप लोगों को तो जो है पचास हज़ार, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार या हो सकता है इससे भी ज़्यादा पैसा मिल रहा हो, लेकिन हमारी ये बहनें, इनको तो इन्हीं पैसों पर इनका घर चलता है। आप तो पैसे उतने खत्म नहीं कर पाएंगे एक ही महीने की पूरी सैलरी, उसमें से बच जाएंगे क्योंकि पैसा ज़्यादा मिलता। इनको जो मिलता है वो कम मिलता है, तो ये बचाने का तो छोड़ो, जब आता है उससे ही खर्चे पूरे नहीं होते। पाँच छः हज़ार रुपये में कहीं घर का खर्चा चल पाएगा? आप सोचिए जरा, तो ये अगले महीनों के लिए क्या बचाएंगी? और इनका ही समय पर अगर मानदेय नहीं मिलेगा तो दिक्कतें तो उनके सामने बनी रहेंगी। तो विभागीय उन जिम्मेदारों को ध्यान देना है जिनके कंधों पर मानदेय भेजने की जिम्मेदारी है और वो ठीक से निभाते नहीं दिख रहे हैं। केतकी बहन उन्नाव से हैं, बात करें अगर हम इनकी, उन्नाव से उन्होंने जानकारी भेजी है, सोमवार मंगलवार तक सभी लोग हर हाल में अपना प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना बैंक से जाकर के करवा लीजिए, अन्यथा की स्थिति में आप लोग का मानदेय रुक जाएगा। तो जो बीमा था, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, उन बीमा योजना को लेकर के करवाने को लेकर या अप्लाई करने को लेकर बार बार कहा जा रहा है, अगर नहीं करेंगे तो मानदेय रुक जाएगा, ऐसी सब बातें कही जा रही। जो लोग पासबुक अपने पास इस समय लिए हों और प्रशिक्षण में हो, वह बैंक जाकर के पता कर लीजिए कि आप लोगों का प्रधानमंत्री बीमा सुरक्षा योजना आपके खाते से कट रही है कि नहीं। यहाँ पर लिखने में इन मैसेज वालों ने गलत कर दिया, विभागीय अधिकारी ने प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, इस तरह से नाम है, इन्होंने उल्टा पुल्टा लिख दिया, प्रधानमंत्री बीमा सुरक्षा योजना लिख दिया। साथ ही अपनी सहायिकाओं से भी कह दीजिए कि वह बैंक में जाकर के पता कर लें सोमवार तक। भैया जी मैं उन्नाव जिले से हूँ, मेरे यहाँ सुपरवाइजर ऐसे बोल रही हैं, जो पैसे भैया जी कटता है उसका कोई प्रमाण भी जो है हम लोगों के पास नहीं मिलता है और ना ही बैंक वाले पासबुक पर इसका एंट्री करते हैं। यानी बहन ने कहा है कि जो पैसे इन योजनाओं के थ्रू काटे जा रहे हैं बहनों के खातों से, इसका बहनों के पास कोई साक्ष्य सबूत भी नहीं है कि वो कल को कुछ हो तो इस योजना का लाभ वो कैसे ले लेंगी अगर उनके पास कोई प्रूफ ही नहीं है। क्या लगा करके मांगेगी, वहां पर हाथ फैलाएंगी? समझ रहे हैं चीजों को। तो और दूसरी बात, बैंक पर एंट्री भी नहीं हो, पासबुक पर बहन ने कहा एंट्री भी इनके यहाँ नहीं होती है जो ये पैसे कट रहे हैं। तो क्या ये सच है? आप सब बहनें जो अन्य अन्य जगह से हैं, अगर इन योजनाओं का पैसा कटता है, क्या उस चीज की पासबुक पर एंट्री नहीं होती? पासबुक पर उसको एंट्री करवाना, देखना उसमें पैसे कटे हुए नजर आते हैं कि नहीं आते हैं, जैसा कुछ हो फिर बताना। ये मुद्दे काफी गंभीर हैं। अगर ऐसे ही चलता रहा तो बहनों के अकाउंट से तो पैसे काटे जा रहे हैं, अब हर बहन का ऐसे कटेगा तो फिर दिक्कत होगी। शैल कुमारी बहन भदोही से हैं, आइए इनके वहां का भी कुछ मामला देखते हैं। परम आदरणीय माननीय प्रधानमंत्री जी को मेरा सादर प्रणाम। हम माननीय प्रधानमंत्री जी से अपेक्षा करते हैं कि भदोही से भ्रष्टाचार मुक्त करने की कृपा करें। हर विभाग में चोरी घूसखोरी चरम सीमा पर चल रही है और हर प्रांत के अपेक्षा उत्तर प्रदेश में भी हमारी बहनों को आशा और आंगनबाड़ी को ग्रेजुटी का लाभ मिले, रिटायर पर उनको एक मुक्त पैसा मिले और मानदेय को हटाकर मूल वेतन में स्वीकृति दें। और उत्तर प्रदेश में हर प्रांत की अपेक्षा सबसे कम प्यारी बहनों का मानदेय मिलता है, वह भी समय से नहीं मिलता। उनके प्रति सरकार का रवैया क्या है पता नहीं। 1975 में इनकी नियुक्ति हुई और 2000 तक सभी सरकारी कर्मचारी संविदा कर्मी सब हो चुके। ऐसा क्यों है? इनको क्यों नहीं सरकार कर रही? क्या उनके बच्चे भूखे रहेंगे? उनके बच्चे पढ़ेंगे लिखेंगे नहीं? महिला सशक्ति बढ़ाना है तो कृपया इनका दुख दर्द समझें। श्रीमान परम आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी, धन्यवाद, नमस्कार। इस तरह से सब चीज़ें लिखी गई हैं। संजय कुमार राय भदोही जनपद से बिलोंग करता हूं, कृपया भैया इस संबंध में आप फोकस करें। तो ये मैसेज इनके द्वारा भेजा गया था। यानी 1975 से बाल विकास विभाग की स्थापना हुई, बहनें कार्य कर रही और वो परमानेंट नहीं हो पाई। 2000 तक वाली जो बाकी लोग थे वो सब हो गए। तो इस तरह से कई चीज़ें देखने को मिलती हैं और इसका जो मूल कारण विभाग जो दे देता है वो यही कह देता अंततः कि आप सब समाज सेवी हैं, आप सब मान सेवी हैं, इस वजह से आपको कर्मचारियों के दर्जे नहीं मिल सकते, कर्मचारी की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता, इस तरह से। जबकि चाहें तो सब हो सकता। बदलाव भाई संशोधन जब संविधान में हो सकते हैं तो क्या किसी की नौकरी से रिलेटेड संशोधन नहीं हो सकते उसके काम को, उसकी मेहनत को देखते हुए? भाई समझ की चीजें हैं ये। जिला कार्यक्रम अधिकारी मिर्जापुर की बात करें तो 15 मार्च को उन्होंने विज्ञप्ति निकाल दी है। 275 पदों पर यहां भर्तियां निकाल दी गई हैं। 10 अप्रैल लास्ट डेट रखी गई है मिर्जापुर जनपद में। वाणी वर्मा डीपीओ है मिर्जापुर की, जिनका एक लेटर भी आ गया। अभी हम बताएंगे कौन कौन से जनपद में इस समय आंगनबाड़ी की भर्तियों के लिए आवेदन लिए जा रहे हैं, कहीं जाइएगा मत। अभी उसके पहले हम आपको एक और बड़ी जानकारी दे दें। अनुराधा बहन फर्रुखाबाद से हैं और फर्रुखाबाद से एक ये आर्टिकल आया है, आंगनबाड़ी भर्ती के लिए आरक्षण तय, 24 तक आपत्तियां मांगी गईं, कार्यकर्ता सहायिकाओं के 603 पदों पर होंगी भर्ती। फर्रुखाबाद से एक ये मामला सामने आर्टिकल उन्होंने भेजा। तो आपत्तियां दरअसल बहुत से लोग दर्ज करवाना चाहते हैं, कई लोगों का कई सीटों पर कहना है जगह खाली है, रिक्ति जो है पद निकाला नहीं गया है। कई लोगों का कहना आरक्षण के साथ खिलवाड़ किया गया, पद इस कैटेगरी का था, कर उस कैटेगरी का दिया गया, ऐसे चीजें हो रही हैं। देखो मान लीजिए कुछ लोगों का कहना था कि पिछली बार मान लीजिए किसी अन्य कैटेगरी का था, मान लो ओबीसी का था, ठीक, उसके पहले कौन सा था, मान लो जनरल का था या फिर अन्य किसी एससी एसटी का था, मान लीजिए उदाहरण स्वरूप। तो यहां पर अब किसका है, अब यहाँ पर हो गया है मान लीजिए एससी का या किसी अन्य तरह का, यहाँ पर मान लो जनरल का था, पहले ये था, वर्तमान में एससी का हो गया। देखो पदों का वो जो बदलाव होता है वो आबादी के हिसाब से होता है, किस तरह की वहां पर कैसी आबादी अधिकतम है उस हिसाब से शायद आरक्षण दिए जाते हैं, ऐसा अनुमान है। बाकी कोई लिखित मेरे मेरे पास साक्ष्य नहीं है तो हम इसलिए बता रहे हैं। तो हम देखो, हम बता रहे हैं कि आपत्ति जिनको है किसी भी सीट को लेकर, किसी भी चीज को लेकर के इन भर्तियों में, तो वो अपना क्या करे। लिखा है, जनपद में आंगनबाड़ी कार्यकर्ती सहायिका के 603 रिक्त पदों पर भर्ती के लिए ग्राम पंचायतवार आरक्षण तय कर दिया गया। इस पर जिलाधिकारी ने 24 अगस्त तक आपत्तियां मांगी हैं। आरक्षण निर्धारित होने के बाद भर्ती प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। जनपद में शहर व ग्रामीण क्षेत्र में कुल सत्रह सौ बावन आंगनबाड़ी केंद्र संचालित हैं। इनमें से आंगनबाड़ी कार्यकर्ती और सहायिका के 603 पद खाली हैं। फिलहाल पहले चक्र में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के 160 पद, मिनी कार्यकर्ता के 205 पद, सहायिका के 220 पद, इन पर भर्ती करने की तैयारी है। शासन के आदेश पर इन पदों पर फिर जो है भर्ती प्रक्रिया शुरू हो रही है। तो देखो, पहले चरण, दूसरे चरण, ये सब कहना गलत होगा। आदेश में साफ 21 मार्च के लेटर में निकला है, जितने भी पद हैं टोटल पद भरे जाएंगे, आगामी भर्तियों के लिए उनको खाली नहीं छोड़ा जाएगा। मेन और ताकतवर पॉइंट है, अगर कोई चाहे कहीं पर भी छोड़ रहा है विभाग तो उसको लेकर ऑब्जेक्शन लगा सकता है। लेकिन यहाँ पर भाई बीजेपी सरकार, इनकी नीतियां क्या हैं, समझ से चीजें परे हैं। बिहार में भी आपने देखा गठबंधन हो गया सरकार का बीजेपी के साथ। इसके पहले दो दो भर्तियां, तीन भर्तियां करा डाली थी शिक्षा विभाग में, टीचरों की तैनाती दो दो महीने में, इससे भी कम कम समय में उन्होंने करवा दी और मिल गई नौकरियां बहुत से लोगों को। अभी जो पेपर हुआ है, शायद कल परसों में जो भी हुआ बिहार में शिक्षक वाला पेपर बताया जा रहा लीक हो गया। बताइए, ये रहा गठबंधन का असर। जैसे ही बीजेपी के साथ गठबंधन हुआ पेपर वहां पर लीक हो गया, इसके पहले लीक नहीं हुए। समझ रहे हैं चीजों को, क्या चीजें चल रही हैं। अब चीजें खटाई में पड़ेंगी, दोबारा परीक्षा होगी, समय जाएगा, रोजगार देना नहीं होगा। ये कुछ फंडे चल रहे हैं जिसको लेकर के बार बार उन्हीं चीजों को अगर अपनाया जाएगा तो जाहिर सी बात है शक संदेह तो पैदा होगा ही। इसके लिए जिलाधिकारी बताया गया संजय कुमार सिंह ने ग्राम पंचायतों में वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या के आधार पर आरक्षण प्रस्तावित कर दिया गया है। तो देखो यहाँ पर जो बातें लिखी गई हैं, 2011 में जो जनगणना हुई थी उसी हिसाब से जैसी जो आबादी है वहां पर उसी टाइप का जो पद है वो आरक्षित कर दिया गया। ये कहना साफ साफ यहाँ पर सही बात देखने को मिल रही कि लोग कहते हैं कैसे इस कैटेगरी का हो गया उस कैटेगरी का, तो 2011 की जनगणना के अनुसार वो आरक्षण रखे गए हैं। साथ ही कार्यालय के अलावा यहाँ पर लिखा गया है जैसे कि डीएम कार्यालय के अलावा आप जो है अलावा सीडीओ, डीपीओ और सीडीपीओ, बीडीओ व एसडीएम कार्यालय में चस्पा कर दी गई हैं। जिलाधिकारी ने जारी आदेश में कहा कि आरक्षण पर 24 अगस्त तक आपत्ति इन्हीं कार्यालयों में दाखिल की जा सकती है। तो कहीं ना कहीं मुझे ये मामला भाई अब पुराना लग रहा है। अगस्त का महीना कहाँ चल रहा है आप देख रहे हैं, फरवरी। तो ये आरक्षण को लेकर के बातें यहाँ पर निकाली गई। तो ये पुराना लेख हमें लग रहा है किसी ने ऑल इंडिया को भेज दिया है। ये हमारी बहन कौन है, अनुराधा है फर्रुखाबाद से। तो देखो इस समय ऐसे ही चीज़ें चलेंगी और जब आप लोग पूरा पढ़ेंगे नहीं तो ध्यान ऐसे ही जो आपका भी मेरी तरह भटक सकता है। तो इसीलिए ऑल इंडिया पर जो बताया जाए उसको सुनो। ऑल इंडिया पर कम से कम अगर कोई आएगा भी लेटर तो हम ये भी बता देंगे ये नया है कि ये पुराना है। तो ये पुराना है, नए में भर्तियां तो निकली चुकी हैं, आपत्तियां उसमें भी ली जाएंगी आवेदनों को लेकर के। तो कहीं ना कहीं अगर कहीं आरक्षण को लेकर फेरबदल है तो मैं दो तीन दिन से बार बार कह रहा हूं कि ऐसे लोग क्या करें, ऐसे लोग सीधा डीएम कार्यालय जाएं और अपना जो उनका वो क्या कहते हैं उसको प्रार्थना पत्र, प्रार्थना पत्र या अपना आवेदन जैसा भी आप समझो, उसको अपना वहाँ पर दे दें। जो आपकी समस्या है, जो आपकी आपत्ति है, वो आप उनको लिखित में दीजिए और उस पर अपना ऑब्जेक्शन उठा सकते हैं। अब देखिए आंगनबाड़ी भर्ती की बात कर लेते हैं, जैसा कि मैं रोज़ इस वाले वीडियो में कर ही लेता हूं। तो चलिए आपको दिखाते हैं कौन-कौन से जो हमारे ये पद हैं जहां पर भर्तियां जो है, यानी कौन-कौन से जिले हैं जहां पर भर्तियां इस समय चल रही हैं और उनकी लास्ट डेट क्या है। मुजफ्फरनगर एक अप्रैल लास्ट डेट, शामली दो अप्रैल, एटा एक अप्रैल, चित्रकूट बारह अप्रैल, बागपत दो अप्रैल, हाथरस तीन अप्रैल, पीलीभीत दो अप्रैल, लखनऊ एक अप्रैल, संभल तीन अप्रैल, अमरोहा पाँच अप्रैल, कौशाम्बी एक अप्रैल, प्रतापगढ़ दस अप्रैल, सीतापुर सोलह अप्रैल, मेरठ चार अप्रैल, हापुड़ तीन अप्रैल, औरैया चार अप्रैल, श्रावस्ती चार अप्रैल, मऊ चार अप्रैल, रायबरेली तीन अप्रैल, कासगंज चार अप्रैल, बदायूं चार अप्रैल, सोनभद्र पाँच अप्रैल, मिर्जापुर दस अप्रैल, गाजियाबाद पाँच अप्रैल, खीरी चार अप्रैल, फतेहपुर चार अप्रैल, भदोही पाँच अप्रैल, बरेली दस अप्रैल, अलीगढ़ चौदह अप्रैल, अयोध्या पाँच अप्रैल, महाराजगंज पाँच अप्रैल, इटावा दस अप्रैल, शाहजहांपुर छः अप्रैल, चंदौली पाँच अप्रैल, संत कबीर नगर पाँच अप्रैल, बस्ती एक अप्रैल, ललितपुर पाँच अप्रैल, बिजनौर पंद्रह अप्रैल, मथुरा पाँच अप्रैल, फर्रुखाबाद जो है पाँच अप्रैल, गौतम बुद्ध नगर भी पाँच अप्रैल, रामपुर तीन अप्रैल, उन्नाव चार अप्रैल। इतने जिलों में भर्तियां चल रही हैं। फॉर्म सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। इन सब की जो लास्ट डेटें हैं वो भी हमने बता दी हैं। इन जो तारीखें मैंने बोली हैं आपके जनपद के नाम के साथ में, उसके पहले ही आप लोग आवेदन करवा लो।
अगर आप ये तारीख निकल जाती है जो मैंने बताई है, फिर आप आवेदन नहीं कर पाएंगे। इन जिलों के लोग जिनके जिनके मैंने नाम लिए हैं, मैंने जिले का नाम लिया है और उसके साथ में आपके जो भर्तियां चल रही जनपद में आंगनबाड़ी की, उसकी लास्ट डेट यानी अंतिम तिथि के बारे में भी आपका बताया है। तो जिले का नाम और लास्ट डेट दोनों चीजें बता दी हैं। इस तारीख के पहले पहले सभी लोग आवेदन कर लें, या यूं कहें कि जितने जिलों के मैंने नाम बताए हैं वो सभी लोग आज की डेट में भी आवेदन कर सकते हैं। आवेदन चल रहे हैं, भर्तियों में अप्लाई कीजिए और अपने ही ग्राम सभा वार्ड वगैरह में अगर भर्ती खाली है तभी आप आवेदन कर पाएंगे। इस बात का भी आप सबको ध्यान रखना है। आज के इस वीडियो को दोस्तों यहीं तक रखते हैं। अगले वीडियो में जल्दी आपको मिलते हैं। आंगनबाड़ी से रिलेटेड हर आंगनबाड़ी की भर्ती की जानकारी, नियम कायदे सब कुछ ऑल इंडिया पर बताया जा चुका है। ये भर्तियां पिछले साल के 21 मार्च के आदेश के अनुसार हो रही हैं, जिसका वीडियो भी पिछले साल वाला मैंने कम्युनिटी में ऑल इंडिया की शेयर भी कर दिया है। वहां से उस वीडियो को भी आप दोबारा देख सकती हैं, भर्ती के बारे में और जानकारी नियम कायदों को जान करके ले सकती हैं। धन्यवाद।